बीते दिनों हुई गुरसराय में एक महिला की हत्या का खुलासा पुलिस शेत्रादीकारी कर उठा ने किया है जहां मा के अवैद संबंदों के चलते उसके पुत्र ने ही महिला की हत्या की थी बीते रोज गुरसराय थाना शेत्र के अंतरगत ग्राम मरपूरा में चौकीदार की पत्नी की हत्या का खुलासा पुलिस शेत्रादीकारी गर उठा डॉक्टर अविशेक राहूल ने किया जहां मृतिका के पुत्र ही उसका कातिल निकला जहां पुलिस शेत्रादीकारी ने ब मन्द में उसने कई बार अपनी पिता को भी बताया लेकिन मा के आश्रण में सुधा नहीं आया आखिर में पिता नाराज होकर गुरसनाय में मील पर चौकी दार का काम करने लगे और वही रहने लगे अवियुक्त ने बताये कि 25 मई की रात्री लगवक 10 बजे बाहर से अपने गाउं के ही किसी व्यक्ति के साथ आपती जनक हालत में देखा जिसके बाद वह व्यक्ति मौके से भाग गया जिसके बाद अभी युक्त का मा से विवाद हो गया और गुस्से में आकर वह मृतक मा को साड़ी में लपेट कर कमरे तक ले गया और काफी देर तक गले को दबा पर ही शक्त हुआ था जो सही निकला जिसके पास एक घटना में प्रियोग की गई कुलहारी बनामत की गई अभियुक्ति के खिलाप मामला दर्श कर जेल भेज दिया गया है अभियुक्ति को गृपतार करने वाली टीम में गुर सनाय थाना द्यक्ष अजी सिंग संजीब कुम संजे कुमार वाचालक भलवीर सामिल रहे इक नाम रबिंद कुमार पास है निवासी मड़पुरा क्या हो गया था जी सर हमारी मा का दूसे के साथ संबंद था सर उसको मैंने तंग यहां तो पकड़ा है सर मैंने देखा है तो तो तुम अपनी मा गूमार ती है काहे समारे थे पहले शार उपने चेनल बनाये था सर अधर कुलारी से कुलारी समारे थे तो तुम जान गए थिक मार गई है। गुरसराय सी सूम मिश्चक रिपोर्ट लुम जान गए थाइ। झाल झाल